हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh state medical faculty के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीधा आप लोगों को लिए चलते हैं Uttar Pradesh state medical faculty की वेबसाइट पर। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं Uttar Pradesh state medical faculty की वेबसाइट पर। स्टूडेंट के लगातार कमेंट प्राप्त हो रहे हैं कि आखिर में मेरिट लिस्ट कब पब्लिश होगी, किस प्रकार से एडमिशन होगा और कब तक एडमिशन हो जाएगा। ये देखिए, थोड़ा स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे तो एक आपको लिंक दिख रहा होगा। ये देखिए, ये देखिए लिंक, संयुक्त पैरामेडिकल प्रवेश प्रक्रिया 2020 की विस्तृत JANKARI हेतु क्लिक करें। इस लिंक पर जब हम क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर आप प्रोस्पेक्टस पर क्लिक करिएगा। जैसे प्रोस्पेक्टस आप क्लिक करिएगा, इसको डाउनलोड करने, डाउनलोड का ऑप्शन पर क्लिक करिएगा तो ये फाइनली डाउनलोड हो चुका है। थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आइएगा तो ये देखिए, इसमें साफ-साफ लिखा था प्रोस्पेक्टस के अकॉर्डिंग कि आपकी मेरिट की सूची 28/11 यानी 28 नवंबर 2020 को पब्लिश हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये क्यों नहीं हुआ ये भी मैं आपको समझा देता हूँ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने लगातार फैकल्टी को कांटेक्ट किया, फैकल्टी को मेल किया कि उनमें कुछ गलती कर दी एप्लीकेशन में, इसको सुधारने का एक मौका दिया जाए। तो फैकल्टी ने 27 तारीख से लेकर 29 तारीख के बीच संशोधन की डेट जारी की थी कि जो भी संशोधन आप करना चाहते हैं अपनी जाति में, उपजाति में, 10वीं 12वीं के प्राप्तांकों के प्रतिशत में कोई अगर कमी आपकी रह गई या आपने गलत इंटर कर दिया है तो आप एप्लीकेशन में एक बार सुधार कर सकते हैं, जो कि 27 तारीख से लेकर 29 तारीख के बीच में आप लोगों को दिया गया। अब बात करने वाले हैं कि आखिर में कब मेरिट लिस्ट पब्लिश होने वाली है और कब तक हम लोगों का एडमिशन फाइनली हो जाएगा फर्स्ट राउंड काउंसलिंग का। तो ये देखिए, एक नोटिफिकेशन आपको स्क्रीन पर दिख पा रहा होगा, सेवा में प्रबंधक प्रधानाचार्य समस्त नर्सिंग पैरामेडिकल प्रशिक्षण केंद्र उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश में जितने भी नर्सिंग कॉलेज, पैरामेडिकल कॉलेज, चाहे वो सरकारी हो या प्राइवेट, सबके लिए एक जारी किया गया है Uttar Pradesh state medical faculty की ओर से कि ये देखिए 31 दिसंबर तक, यानी 31 दिसंबर से पहले ही आपका मेरिट लिस्ट पब्लिश हो जाएगी और 31 दिसंबर से पहले ही आपका फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के एडमिशन आपके कॉलेज में हो जाएंगे। तो बिल्कुल ये ऑफिशियली न्यूज है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। एनरोलमेंट पैनल 2 नवंबर से 31 दिसंबर तक ऑनलाइन एनरोलमेंट खोला जाएगा, जिस पर आपके सेंटर लॉगिन द्वारा पैनल कार्यालय की वेबसाइट W W W dot U P S M F A C dot O R G पर इकतीस दिसंबर तक किए जा सकेंगे। ये देखिए सारे पैरामेडिकल और नर्सिंग कोर्सेज के लिए पैरामेडिकल की बात कर रहे हैं यहाँ पर इकतीस दिसंबर तक आपका ये पूरा हो जाएगा, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग भी निपट जाएगी और इकतीस दिसंबर से पहले ही आगामी एक दो सप्ताह में आपका मेरिट लिस्ट आने वाली है। ये बिल्कुल ऑफिशियली न्यूज है, लाइव न्यूज है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching and subscribe my channel.